हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है श्वेता। स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel S W T study zone में। लिसनर्स, आज के इस वीडियो में हम businessorganization, जो कि bcom फर्स्ट सेमेस्टर का सब्जेक्ट है, यानी कि व्यावसायिक संगठन के बारे में हम डिस्कस करने जा, आ, जा रहे हैं। सो, इसमें लिसनर्स आज मैं आपको यूनिट थर्ड की कुछ और टॉपिक्स के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि है मेथड्स ऑफ वेज पेमेंट, यानी कि मजदूरी भुगतान की पद्धतियाँ। यानी कि इससे पहले वाली वीडियो में अगर आपने नहीं देखी हो तो देख लीजिएगा, उसमें मैंने समय अनुसार मजदूरी पद्धति की बात की है, यानी कि टाइम Wage System के बारे में बात की है डिटेल में, तो आप मेरा पहला वाला वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैं दूसरे इसके सिस्टम के बारे में बताने वाली हूँ, यानी कि कार्य अनुसार मजदूरी पद्धति के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ, यानी कि इसको इंग्लिश में कहते हैं कि peice wage system, यानी कि कार्य अनुसार मजदूरी पद्धति क्या होती है, इसके बारे में मैं आज डिस्कशन करने वाली हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। लिसनर्स, अगर वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा, और आप इस चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको टाइम टू टाइम वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप तक ये वीडियो पहुंचती रहे, और जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। अब आइए बात कर लेते हैं कि कार्य अनुसार मजदूरी पद्धति यानी कि peice wage system क्या होता है। तो इसमें आ, कहते हैं कि जो श्रमिकों को मजदूरी देने की ये एक प्रचलित प्रणाली है या पद्धति है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, मैंने ये लिख करके डाला है, जिसके अंतर्गत मजदूरी की दर उत्पादन की प्रति इकाई के आधार पर या कार्य के अनुसार निर्धारित की जाती है। इसका मतलब ये होता है कि इसमें जो लेबर होते हैं उनको मजदूरी देने की मतलब ये एक प्रचलित पद्धति है, जिसमें इसमें इन्होंने ये बताया है कि जो मजदूरी की दर होगी वो क्या होगी, उत्पादन की प्रति इकाई, यानी कि जितना प्रोडक्शन होगा उसके यूनिट के आधार पर या फिर उनके वर्क के अकॉर्डिंग उनकी पेमेंट निर्धारित की जाएगी। तो ये बेसिकली इन्होंने बात की है, यानी कि इसका मतलब ये है जो जितना ज़्यादा कार्य करेगा, जो जितना ज़्यादा काम करेगा उसको उतनी ही अधिक मजदूरी मिलेगी, और इसके विपरीत अब जितना जो जितना कम काम करेगा उसे उतनी ही कम मजदूरी मिलेगी। तो इससे प्रणाली का कह सकते हैं, इस सिस्टम का जो उपयोग है धीरे धीरे लिसनर्स बढ़ता जा रहा है, क्योंकि एक और जो श्रमिक है मन लगाकर कार्य नहीं करते हैं या काम से जो जी चुराते हैं, और दूसरी ओर आप देखते होंगे कि जो नियोक्ता को निर्धारित समय में कुछ निश्चित उत्पादन करना होता है, यानी कि उनको आ, हम एक टाइम दे देते हैं कि इतने टाइम में आपको ये चीज़ करके देनी ही होगी। तो हम आजकल देखते हैं कि जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने की दृष्टि से हमने कार्य क्षमता पर अधिक जोर दिया है, और इसके लिए हम आ, क्या कहते हैं कि peice wage system को सही माना है, जिसके अंतर्गत हम क्या करते हैं कैपेसिटी के आधार पर यानी क्षमता के आधार पर मजदूरी देते हैं, यानी मजदूरी इसमें दी जाती है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। लिसनर्स, इसमें कुछ फॉर्मूले हैं, यानी कि इसका फॉर्मूला है मजदूरी is equal to उत्पादन की इकाइयाँ इंटू प्रति इकाई मजदूरी दर, यानी कि प्रोडक्शन की कितनी यूनिट्स आप मतलब कितने आप प्रोड्यूस किया है आपने और प्रति इकाई मजदूरी दर, यानी कि हर एक यूनिट पर आपको कितना मजदूरी दर प्राप्त होगा। जैसे कि अगर मैं एक एग्जांपल दे करके समझाऊँ तो जैसे कि आप लोग देखे होंगे सेल्समैन की जो ड्यूटी होती है तो उसमें वो लोग क्या करते हैं, उनको मतलब वैसे तो सैलरी उनकी पक्की होती है कि उनको कितना मिलने वाला है, लेकिन उनके अपने भी कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, जैसे कि वो जितनी साड़ियाँ बिकवाएंगे, जैसे मान लीजिए एक साड़ी हज़ार रुपये की है, उसकी कॉस्ट मतलब प्रॉफिट वगैरह मिला करके ओनर बोल रहा है कि हज़ार रुपये में आप इसको बेच दो, लेकिन अगर वो उससे ज़्यादा बेच पा रहा है लेबर तो वो उसका पैसा हो जाएगा और बाकी कमीशन तो ओनर देगा ही। तो वो व्यक्ति क्या करता है कि अगर मान लीजिए उस साड़ी को बारह रुपये में बारह सौ रुपये में भी बेच रहा है तो क्या होगा, दो सौ रुपये तो उसके अपने होंगे और प्लस जो वो देंगे, तो यानी कि यहाँ पर उत्पादन की इकाई जितना वो बेच सकता है तो हर एक यूनिट पे जितनी साड़ी वो बिकवाएगा उतने का उसको पैसा मिलेगा। तो आई होप आपको एग्जाम्पल क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं कि गुण क्या है इसके, यानी कि कार्य अनुसार मजदूरी पद्धति के गुण, यानी कि merits of piece wage system. तो पहला आप देख रहे हैं अधिक प्रेरणा, यानी कि इसमें मोर इंसेंटिव, ज़्यादा से ज़्यादा इंसेंटिव होती है, यानी कि इस जो भी इस सिस्टम के अपनाने पर जो लेबर को क्या होता है, और अधिक और मेहनत, मतलब जिसे कह सकते हैं कि मेहनत से काम करने की समुचित प्रेरणा मिलती है, क्योंकि काम और मजदूरी से सीधा संबंध है। जैसे कि मैंने बताया ना कि अगर भाई जाहिर सी बात है अगर वो हज़ार की साड़ी बारह सौ में बेच रहा है तो दो सौ तो उसका इनकम हो ही रहा है, प्लस उसको ओनर से भी मिल रहा है, तो वो और काम करने को इच्छुक होगा, ज़्यादा से ज़्यादा इंसेंटिव मिलेगा तो। दूसरा है आपका सरलता, यानी कि ये ईजी होता है और सिंपल होता है, यानी कि इस पद्धति के अंतर्गत जो मजदूरी की गणना करने में कोई विशेष कठिनाई नहीं होती है। नेक्स्ट है कार्य में स्वतंत्रता, यानी कि फ्रीडम इन वर्क। इसका मतलब ये है कि इस सिस्टम के अपनाने पर जो लेबर को कार्य करने की भी संभावना बनी रहती है कि वो अपनी इनकम को अधिक मेहनत से काम करके बढ़ा सकता है, यानी कि जितना ज़्यादा वो साड़ी बिकवाएगा, जितना ज़्यादा वो सेलिंग करेगा, उससे उसको उतना ज़्यादा ही प्रॉफिट होगा। तो ये है इसके फ्रीडम इन वर्क का मतलब। नेक्स्ट है आपका अधिक आय की संभावना, यानी कि पॉसिबिलिटी ऑफ हायर इनकम। जैसे कि अब भाई मैंने बोला कि जितना वो बिकवा दे तो उसको इनकम तो बढ़ती जाएगी ना दिन पर दिन। नेक्स्ट है आपका रहन सहन के स्तर में सुधार, यानी कि improvement in standard of living. यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर कोई भी सिस्टम को अपनाने पर जो लेबर की इनकम में वृद्धि होने होती है अगर, तो उसके रिजल्ट में हम जैसे कि देखते हैं कि हमारे रहन सहन में सुधार होने लगता है, यानी कि उसकी संभावना बढ़ जाती है।
तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अब बात कर लेते हैं इसके डीमेरिट्स के बारे में, यानी कि दोष के बारे में। तो इसमें है किस्म में गिरावट, यानी कि डिटोरिएशन इन क्वालिटी। इसका मतलब ये है कि वो लोग क्या करते हैं, जो श्रमिक होते हैं अधिक इनकम प्राप्त करने के लिए वो क्या करते हैं, वस्तु के मतलब उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करने पर ध्यान देते हैं ताकि उनको इनकम ज़्यादा मिले, और उसकी फिर की क्वालिटी क्या होती है, गिर जाती है। उसकी क्वालिटी की वो, वो लोग क्या करते हैं, उन्हें अवहेलना कर देते हैं। तो वस्तु की किस्म में गिरावट आने पर जो संस्था की साख पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है मशीनों का अनुचित ह्रास, यानी कि अनड्यू डिप्रिसिएशन ऑफ मशीन्स, यानी कि अधिक यानी कि ज़्यादा उत्पादन करने से या इनकम प्राप्त करने के लिए श्रमिक केवल क्या करता है, प्रोडक्शन पर ही ध्यान देता है। वह जूत तोड़ कहते हैं कहते हैं कि मेहनत करता है, लेकिन मशीनों पर, उपकरणों पर या औजारों के अनुरक्षण पर अधिक उत्पादन करने का प्रयास करता है। तो अगर वो अति उत्पादन की समस्या क्या होती है कि जैसे हम कहते हैं ना कि कोई भी चीज़ की अति बहुत बेकार होती है, तो अगर उसी तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करने लगे तो ये भी गलत है, यानी कि अत्यंत गंभीर होती है ये समस्या और नियोक्ता को इससे कई प्रकार की हानि होती है। नेक्स्ट है आपका अति स्वास्थ्य में गिरावट, यानी कि डिटोरिएशन इन हेल्थ, यानी इसमें बोला गया है कि इस पद्धति के अपनाने पर श्रमिक जी तोड़ कर आ, कह सकते हैं कि अधिक परिश्रम करता है ताकि उसकी इनकम सुरक्षित रह सके या बढ़ सके, तो जाहिर सी बात है उसके स्वास्थ्य पर तो असर पड़ेगा ही। नेक्स्ट है आपका आय की असुरक्षा व अनिश्चितता, यानी कि अनसर्टेनिटी ऑफ इनकम, यानी कि इस प्रणाली के अपनाने पर जो लेबर होती है उनको मिलने वाली जो इनकम होती है उनके बारे में कोई आश्वासन नहीं रह जाता। तो ये थे कुछ लिसनर्स आपके डीमेरिट्स Piece Wage System के। तो आई होप आपको क्लियर हो गए होंगे। लिसनर्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी इशू होता है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.